नमस्कार मित्रों, और क्या हालचाल है आप लोगों के। BEROJGAR GYANi चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों लास्ट टाइम मैंने Noise की तरफ से बड्स वी एस 202 को अनबॉक्स एंड review किया था। काफ़ी मज़ेदार ईयरबड्स थे, उनको अब तक यूज कर रहा हूँ और वो काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस अभी तक दे रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम unboxing एंड review करने जा रहे हैं Noise Buds VS 104। दोस्तों ये भी 13mm driver के साथ आते हैं और काफ़ी बजट फ्रेंडली ईयरबड्स हैं। तो दोस्तों इनका हम आज unboxing फटाफट कर लेते हैं और उसके बाद में करेंगे दोस्तों इसका review कि किस प्रकार की म्यूजिक क्वालिटी ये हमको देता है और क्या ये हमको खरीदनी चाहिए या नहीं।
तो दोस्तों ये है Noise Buds VS 104। अब बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड इसकी डिज़ाइन की, तो दोस्तों बिल्ड क्वालिटी मुझे इतनी ज़्यादा खास लगी नहीं। First impression is not that good, because आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका हिंज जहाँ पर ये बंद हो रहा है तो इस जगह पर ये प्रॉपर मतलब सील नहीं हुआ है, लेकिन इस तरह से यहाँ पर इस तरफ देखें तो प्रॉपर इसको बंद हो चुका है। अब पीछे भी देखें तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह मतलब ये थोड़ा सा इसका अलाइनमेंट मेरे को ठीक नहीं लग रहा है। बाकी दोस्तों यहाँ पर Noise की ब्रांडिंग दी गई है, यहाँ पर एलईडी इंडिकेशन दिए गए हैं चार्जिंग वाले, नीचे दिया गया है दोस्तों आपको टाइप सी चार्जिंग वाला पोर्ट, और दोस्तों और यहाँ पर कुछ नहीं है। लेकिन दोस्तों रिसेंटली मैंने बॉट एयरडॉप्स 191G का unboxing review किया था, उसमें उसकी प्लास्टिक क्वालिटी, उसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड कर दी है और वो तो काफ़ी कूल डिज़ाइन था, वो मेरे को एक्चुअली बहुत पसंद आया। मुझे लगा दोस्तों ये भी काफ़ी इंप्रेस कर पाएंगे, लेकिन नहीं दोस्तों ये उतना मज़ा नहीं आया मेरे को। इसकी प्लास्टिक क्वालिटी वही ऐसा लगता है कि बॉट वालों का जो प्लास्टिक है वो था वो इन्होंने मंगवा लिया और उससे ये बना रहे हैं। और आप देखो ना ये किस प्रकार का बचकाना जैसा हिंज यहाँ पर इन्होंने दिया है यार, मतलब थोड़ा अजीब ही है। चलो ठीक है, अब दे दिया तो। बाकी एक्चुअली मेन मैटर करता है कि इनकी sound quality कैसे होने वाली है। मान लो भैया, अब डोंट जज a book with its cover भैया, अब ये ऊपर का ये तो चार्जिंग केस ही तो है, अंदर का जो माल है हमारे बड्स ये कैसे होने वाले हैं इनके बारे में बात करेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर इन बड्स की। तो दोस्तों काफ़ी लाइट वेट है, प्लास्टिक मटेरियल वही है जो इन बड्स में यूज किया गया है, तो ठीक ठाक है, मतलब उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। और जिस तरह आप देख सकते हैं इसकी भी फिनिशिंग कुछ खास यहाँ पर लग नहीं रही, जैसे यहाँ पर ये लाइनें प्रॉपर दिख रही हैं, तो ये मतलब अच्छी फिनिशिंग नहीं होने की निशानी है। बाकी दोस्तों इसमें यहाँ पर भी सेंटर में यहाँ पर माइ-, माइक दिया है, नीचे की तरफ यहाँ पर माइक दिया है, बा-, मतलब इसमें केवल टोटल मिला के और एक यहाँ पर ये तो एलईडी इंडिकेशन है, बाकी टोटल दो माइक ही इसमें दिए हैं। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर तो ये चार्जिंग के कनेक्टर्स हैं, यहाँ पर Noise की जो लोगो है वो दिया गया है, और दोस्तों ये यहाँ पर ये अपना जो टच कंट्रोल होता है वो यहाँ पर दिया है। तो दोस्तों इन बड्स को मैं अपने स्मार्टफोन के साथ पेयर कर लेता हूँ, तब तक मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशन एंड फीचर के बारे में बताता हूँ। अब दोस्तों एक नज़र डालते हैं Noise Buds VS 104 के स्पेसिफिकेशन या फिर इसके फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों ये ब्लूटूथ वर्जन 5.2 के साथ आते हैं, जिसकी वजह से इसकी जो कनेक्टिविटी होती है वो काफ़ी सीमलेस और काफ़ी मतलब हाइपर सिंक मतलब बहुत तेज़ हो जाती है। जैसे आप लिड खोलोगे तो ये कनेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों इसकी जो रेंज है वो 10 मीटर की आती है ऑब्वियसली, जो कि 30 फीट के आसपास होती है। तो ऑलमोस्ट सारे बड्स की जो रेंज आती है ब्लूटूथ की वो लगभग 10 मीटर ही आती है। उसके बाद में दोस्तों इसमें 13 mm का ड्राइवर दिया गया है, मतलब इसका जो बेस है वो काफ़ी अच्छा है अकॉर्डिंग टू 13 mm driver. अब वो तो मैं सुन के आपको बता दूंगा कि इसका बेस बाकी कैसा है। उसके बाद में दोस्तों बात करें यहाँ पर इसकी वाटरप्रूफ होने की, तो दोस्तों ये I P X five water resistance है, ना कि वाटरप्रूफ है। तो हल्के फुल्के पानी के छींटे लग जाए तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में दोस्तों बात करें यहाँ पर बैटरी बैकअप की, तो दोस्तों ये लगभग 30 घंटे का इनका बैटरी बैकअप है। छः घंटे इनके बड्स जो आप गाना सुनते हैं डायरेक्ट तो उनसे छः घंटे का निकल जाएगा। उसके बाद में दोस्तों इसका जो ये केस है तो केस आपके 24 घंटे का बैटरी बैकअप दे देगा, टोटल मिला के 30 घंटे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात करें इसके चार्जिंग टाइम की, तो दोस्तों 60 मिनट में आपके ये बड्स चार्ज हो जाते हैं। और अगर आप बहुत जल्दी में हैं तो 10 मिनट चार्ज कीजिए और लगभग 100 मिनट का प्लेबैक आपको दे देगा। और अब बात करते हैं दोस्तों इसकी म्यूजिक क्वालिटी कैसी है, तो दोस्तों टू बी ऑनेस्ट मैं बताऊं तो इनको मैंने लगातार कम से कम नहीं तो 6 से 7 दिन यूज किया है, क्योंकि जब मैंने इनको अनबॉक्स किया था उसके बाद दोस्तों किसी वजह से मैं इनका मतलब review नहीं दे पाया, तो मैंने लगातार इनको मूवी देखने के लिए, गाना सुनने के लिए तो 5-6 दिन अच्छे से यूज किया है। उसके बाद मैं आपको इसका review दे रहा हूं। तो review स्टार्ट करने से पहले मैं आज आपको प्राइस पॉइंट अभी बता दे रहा हूं कि ये नौ सौ निन्यानवे रुपये मतलब एक हज़ार रुपये के बड्स हैं, वो भी Noise की तरफ से। तो ये बहुत अच्छी डील है। और दोस्तों अगर आप मतलब अमेज़न पे जाओगे तो वहाँ शायद ये आपको थोड़ा महंगा मिले, लेकिन Noise की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आपको ट्रिपल नाइन मतलब एक हज़ार रुपये में मिल जाएंगे। अब अपन जज करते हैं इसको कि एक हज़ार रुपये में ये बड्स ठीक हैं या नहीं हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी sound quality while listening music, song सुनते समय इसकी क्वालिटी कैसे रहने वाली है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जैसे कि इसमें तेरह एम एम के ड्राइवर दिए हैं, मैंने इसको लगातार पाँच छः दिन तक सुना है। इवन मैंने इसको ट्रैफिक में मतलब गाड़ी में बैठे हुए सुना है, या फिर मतलब ऑलमोस्ट इंडोर आउटडोर सब जगह मैं इनको सुना है। और दोस्तों इसमें मैंने सभी प्रकार के जैसे बड़े या बेस वाले सॉन्ग भी और यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटल सॉन्ग, सभी तरह के सॉन्ग इसमें मैंने सुने। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो म्यूजिक क्वालिटी है इसकी वो काफ़ी डिसेंट है, काफ़ी अच्छी है, डिसेंट से तो बेटर है। क्योंकि जब मैंने इनको यूज़ किया सबसे पहले लगा था कि मतलब जब unboxing करा था तो इसके जो ये ईयर टिप है ये मेरे को कान में चुभेंगे, ये थोड़े हार्ड लग रहे थे। लेकिन जब मैंने इनको यूज़ करके देखा तो मैंने पूरी की पूरी मूवियाँ भी देख डाली और यहाँ पर मतलब मैंने खूब गाने सुने लगातार दो घंटे तीन घंटे, तो ये इतने मतलब परेशान नहीं किया इन्होंने, मतलब कान में ये लगे नहीं और ये काफ़ी हल्के होने की वजह से आपको मतलब कान में दर्द नहीं करेंगे। तो ये मेरे को इसकी काफ़ी अच्छी बात लगी। तो म्यूजिक सुनते समय इसका बेस बहुत ही मतलब एकदम मस्त वाला है। मतलब आप इससे 20-30% वॉल्यूम में भी अगर आप सॉन्ग सुन रहे हो अच्छा बेस वाला, तो उसका बेस आपको मज़ेदार लगेगा। उसके बाद दोस्तों इसके वोकल्स हुए, मिड हुआ, हाइज हुए, ये थोड़े से मतलब बैलेंस्ड ही है, ना ज़्यादा अच्छे हैं ना ज़्यादा बुरे हैं। बाकी बेस की क्वालिटी में भी अगर आप इसको 100% पर सुन रहे हो तो आप इससे 100% पर गाने सुन ही नहीं सकते हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हिट करता है। लेकिन इनको मैं 60 टू 80 के बीच में आपको रिकमेंड करूंगा, उससे ऊपर जाते हैं आपके कान में ये एक तीखा सा दर्द देने लग जाएगा, मतलब अच्छा नहीं लगेगा। तो 60 टू 80 आपको बेस्ट म्यूजिक देगा ये आपको। तो दोस्तों म्यूजिक के मामले में तो ये बड्स एकदम बेस्ट है अपनी प्राइस पॉइंट के अनुसार, क्योंकि ट्रिपल नाइन में ऐसा बड्स मुझे नहीं मिलेगा जो इतनी बेटर sound quality दे दे प्राइस पॉइंट के अनुसार। अब बात करते हैं दोस्तों sound quality while watching movies. जब आप मूवी देखते हो तो आपको इसकी sound quality कैसे रहने वाली है। तो दोस्तों अगेन मैंने इससे के जी एफ हुआ, आर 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 हुआ, बीस्ट हुआ, या फिर ऐसी मूवीज़ के जो फाइट सीक्वेंस है, या फिर अच्छे डायलॉग वाले सीन है, या फिर ऐसे सीन है जहाँ पर हाई बीजीएम है, बीजीएम एकदम मतलब फाड़ लेवल का है, तो वो वो सीन मैंने इससे कई बार सुने। नॉर्मल डायलॉग्स और जहाँ पर मतलब जो जो सीन रिक्वायरमेंट होते हैं जिनसे मतलब साउंड का मज़ा ले सकते हैं, तो वो सभी मैंने सुने। तो दोस्तों क्योंकि इसका 13 mm driver है, बेस अच्छा आता है, तो वो सारे सीन्स में आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। According to again price point ये बहुत ही बेस्ट डील है, मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी। लेकिन दोस्तों बात करें इसकी sound quality while playing games, जब आप इससे गेम्स खेलते हैं तो आपको इसका म्यूजिक कैसे रहने वाला है। तो दोस्तों गेम्स के लिए मैं आपको इसे रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि ठीक ठाक रहने वाला है, आप खेलोगे गेम, लेकिन इसकी लेटेंसी है वो आपको देखने को मिलेगी। मतलब आपको लेटेंसी होती है कि भैया आप चल रहे हैं तो वो एक थोड़ा सा मिली सेकेंड्स का फ़र्क होता है कि आपका मोबाइल से लेके और बड्स में आवाज़ आने का जो टाइम है वो थोड़ा सा लेटेंसी रहता है। तो उसके लिए इतना मतलब परफेक्ट मैं नहीं कहूँगा, बाकी गेम खेल सकते हैं, ऐसे कोई इशू वाली बात नहीं है। तो दोस्तों पॉजिटिव तो यही है कि 999 रुपीज़ में इससे बेटर एयरबड्स आपको नहीं मिलेंगे, खासकर Noise जैसा ब्रांड दे रहा है 13 mm driver के साथ, हाइपर सिंक के साथ, इन मतलब इन टेक्नोलॉजी के साथ आपको शायद नहीं मिलेगा। बाकी वैसे तो पाँच पाँच सौ रुपये में बड्स आ रहे हैं, लेकिन जो म्यूजिक क्वालिटी इसमें है वो शायद आपको देखने को मिले। अब बात करें दोस्तों इसके नेगेटिव पॉइंट्स की, जो मुझे इरिटेटिव और थोड़े ठीक नहीं लगे, वो ये है कि सबसे पहले कि इसकी जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, जैसे ही लिड ओपन करो तो ये जो ब्लूटूथ कभी-कभी तो ये बहुत ज़्यादा तेज़, मतलब जैसे लिड खोला, अब मैंने क्या था तो ये बहुत जल्दी मतलब इससे कनेक्ट हो गया, लेकिन कभी-कभी ये मतलब इस कनेक्टिविटी होने में देर लगाते हैं, फिर कनेक्ट ही नहीं होते हैं। तो आपको दोबारा ये इसमें लिड में डालकर दोबारा ओपन करके आपको कनेक्ट करना होता है। तो मतलब 10 में से 3 बार ये इशू आपको होगा, मतलब 30% का रेशो है।
उसके बाद में दोस्तों दूसरा जो इशू है, मुझे इसका टच रेस्पॉन्स वाला जो फीचर दिया वो बिल्कुल ठीक नहीं लगा। और बड्स में तो प्ले पॉज करने का बहुत ईजी होता है, लेकिन इसमें जो है वो मुझे मतलब बहुत एक तरह से मतलब टाइम लगता है उसको यूज टू होने में कि भैया डबल टैप से प्ले पॉज तो हो जाता है, लेकिन नेक्स्ट म्यूजिक करना हो तो बाकी बड्स में तीन बार टैप करो नेक्स्ट हो जाएगा, लेफ्ट से तीन बार टैप करो मतलब प्रीवियस हो जाएगा, लेकिन इसमें बटन दबाए रखो दो सेकंड तक, मतलब टच करे रखो तो नेक्स्ट होगा, लेफ्ट वाला टच करोगे दो सेकंड तक तो प्रीवियस होगा। तो इस तरह इसका थोड़ा सा मतलब मेरे को ठीक नहीं लगा। बाकी वन टैप वन टैप दोनों को लेफ्ट और राइट करोगे तो राइट पे वॉल्यूम बढ़ेगा, लेफ्ट पे आपका वॉल्यूम घटेगा। तो ऐसे। और अगर आप यहाँ पर सीरी का यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ट्रिपल टैप करना पड़ेगा। तो इस तरह से मतलब आप इनको यूज कर सकते हो। अब बात करें दोस्तों क्या आपको ये बड्स लेने चाहिए या नहीं, तो दोस्तों ट्रिपल नाइन के प्राइस में ये एक बेस्ट डील है मेरी तरफ से, तो आप ये ले लीजिए अगर आप नज़रअंदाज कर सकें इसकी बिल्ड क्वालिटी को और थोड़ी से जो मैंने इश्यूज बताए थे उनको। तो दोस्तों इनका म्यूजिक क्वालिटी के वाइज बहुत अच्छे हैं, क्योंकि इनकी जो बनावट है वो आपके कान में एकदम फिट होती है, तो उस अनुसार आप ये खरीद सकते हैं, क्योंकि म्यूजिक सुनने में आपको किसी तरह की समस्या नहीं होने वाली है। और प्राइमरी चीज़ तो भैया म्यूजिक सुनना ही तो है, और चाहिए भी क्या। तो दोस्तों ये था unboxing and review video Noise Buds V S one zero four का। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, लेकिन आपकी फिर भी कोई क्वेरी इन बड्स से रिलेटेड तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।